हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class eight book R S Aggarwal chapter thirteen time and work exercise thirteen B question nine से स्टार्ट करेंगे। बच्चों जी Exercise-13B की थर्ड वीडियो है। अगर आप क्वेश्चन वन से लेकर एट तक की वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से देख सकते हैं। बच्चों Class-8 के जितने भी चैप्टर की वीडियो अभी तक बनी है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। बच्चों क्वेश्चन नाइन है, थ्री मैन और five men can do a work in twelve days, how long will six men और five women take to do it. अभी तक बच्चों क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि कोई थ्री मैन है वो किसी काम को ट्वेल्व डेज में करते हैं। देखो यहाँ पर और है, ठीक है, तो या, या तो थ्री मैन उसी काम को ट्वेल्व डेज में करेंगे, अगर वो फाइव वुमेन करती हैं उसी काम को तो वो ट्वेल्व डेज में करेंगी। अब वो कह रहे हैं कि how long will six man, अगर सिक्स मैन और फाइव वुमेन एक साथ काम करे, यहाँ पर क्या है एंड है, ठीक है, मतलब कि फाइव वुमेन भी साथ में काम करेगी सिक्स मैन के साथ, तो वो उस काम को कितने दिन में ख़त्म करेगी, ठीक है बच्चों। तो बच्चों यहाँ पर देखो ना, यहाँ पर क्या है थ्री मैन का है और फाइव वुमेन का है, तो हम हमेशा क्या करते हैं एक का निकालते हैं। अभी तक आपने देखा होगा हमने इस Exercise-13A में भी हम क्या करते थे, वन डे का निकालते थे, ठीक है ना। यहाँ पर भी हम पहले क्या निकालेंगे, वन वुमेन का निकालेंगे कि वन वुमेन कितने दिन में करती है, फिर थ्री मैन कितने दिन में करते हैं, फिर उसके बाद हम सिक्स मैन और फाइव, फाइव वुमेन का निकालेंगे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है कि three man can do a work in twelve days, ठीक है। क्वेश्चन को मैं डिटेल में समझाती हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए। मतलब कि किसी काम को जैसे कहते हैं three man can do a work कितने दिन में करता है, ट्वेल्व डेज में करता है, करते हैं, ठीक है ना। अब एक मैन कितने दिन में करेगा, अब बच्चों यहाँ पर एक man can do a work, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, ज़्यादा क्या दिया हुआ है, हमने एक का निकालना है। देखो अगर ज़्यादा थ्री मैन कर रहे हैं तो हमारे पास क्या करेंगे, कम डेज लगेंगे। अगर उससे अब मैन यहाँ पर क्या हो गया, कम हो गए हैं, ठीक है, थ्री से क्या हो गया, एक मैन हो गया, तो ये क्या करेगा, ज़्यादा दिन लगाएगा। तो हम क्या करेंगे, ट्वेल्व को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स डेज आ गया, ठीक है। अब हम इसका जो है वन मैन का निकाल लेते हैं, वन डे का वर्क कितना होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे work done by one man in one day, तो देखो यहाँ पर वर्क कितना था, थर्टी, एक वर्क को थर्टी सिक्स डेज में करता था। हमने क्या करना है, मतलब थर्टी सिक्स डेज में एक वर्क को करता था, थर्टी सिक्स डेज में एक वर्क को करता था। अब हमने वन डे में करना है तो कितना आ जाएगा, one upon thirty six work, तो equal to one upon thirty six. ये हमारे पास आ गया वन मैन का। अब हम वुमेन का निकाल लेते हैं। तो इसमें क्या बोला गया है, five women, five women can do a work, तो वो भी सेम ट्वेल्व डेज में करते थे, ठीक है। जिस काम को जो मेन है, थ्री मैन करते थे ट्वेल्व डेज में, उस काम को फाइव वुमेन अगर करेंगी तो वो ट्वेल्व डेज में कर लेंगी। अब वन वुमेन का निकाल लेते हैं, one women can do a work, तो यहाँ पर क्या आएगा, देखो फाइव ज़्यादा करेंगी तो कम डेज लगेंगे। अब वुमेन के हमारे पास कम होगी तो डेज क्या हो जाएंगे, ज़्यादा हो जाएंगे, तो ट्वेल्व इंटू फाइव आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा, सिक्सटी डेज आ गया, ठीक है। हमारे पास वन वुमेन का आ गया वर्क आ गया। अब हमने वन वुमेन का वन डे का निकालना है, ठीक है, क्योंकि अगर हम वन डे का निकालेंगे तभी हम वो है सिक्स, और ये क्या दिया गया है, सिक्स मैन और फाइव वुमेन का निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम निकालेंगे work done by one women in one day, ठीक है। तो सेम हो गया, सिक्सटी डे में एक वर्क होता है तो वन वुमेन का, तो वन डे में कितना हो जाएगा, वन अपॉन सिक्सटी वर्क हो गया, ठीक है बच्चों। ये हमारे पास आ गया। अब हमने क्या निकालना है, वर्क डन बाय, अब वर्क हमने जो सिक्स मैन और जो फाइव वुमेन का निकालना है वो वन डे का ही निकालना है। तो यहाँ पर लिखेंगे work done by six men and five women in one day, ठीक है बच्चों। अब ये देखो सिक्स मैन है, ठीक है। अब हमारे पास वन मैन का कितना था, वन अपॉन थर्टी सिक्स, तो हम क्या करेंगे, वन अपॉन थर्टी सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे इंटू सिक्स, ठीक है। तो ये क्या आ गया हमारे पास, एक दिन का वर्क आ जाएगा सिक्स मैन का, और एंड की जगह प्लस का साइन, ठीक है। अब वन वुमेन का कितना था, one upon sixty into five आ गया, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये कितना आ जाएगा, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, और यहाँ पर कितना फाइव वन ज़ा फाइव, और यहाँ पर ट्वेल्व आ गया। तो हमारे पास इक्वेशन क्या बन गई, one upon six plus one upon twelve बन गई, ठीक है बच्चों। अब मैं यहाँ पर आपने नीचे लिखना है, जो नीचे मैं लिखती हूँ। अब इनका आपने एलसीएम लिया तो क्या आएगा, ट्वेल्व आएगा, राइट। और सिक्स के टेबल में जो ट्वेल्व है टू पे आता है, मतलब कि ट्वेल्व को आप सिक्स से डिवाइड करोगे तो टू आएगा, टू वन ज़ा टू, और ट्वेल्व से ट्वेल्व कट के वन आ गया तो वन आ गया, तो हमारे पास कितना आ गया थ्री अपॉन ट्वेल्व, और इसको काटेंगे थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो कितना आ गया वन अपॉन फोर, ठीक है। तो वन, वन डे में सिक्स मैन और फाइव वुमेन कितना वर्क करेंगी, वन अपॉन फोर वर्क करेंगे, और हम इसका रेसिप्रोकल कर देंगे तो कितना आ जाएगा, फोर डेज आ जाएगा। हमें पता है जो वर्क और डे क्या है, इनका रेसिप्रोकल होता है, ठीक है ना। तो ये वैसे मैंने आपको थर्टीन ए की अगर आप वीडियो देखेंगे ना, हर वीडियो में हर क्वेश्चन जो भी हमने सॉल्व किए ना, पार्ट्स में वीडियो बनाई है, तो मैंने ये बताया कि वन फोर अपॉन फोर का मतलब क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर मैं एक बार आपको फिर क्लियर कर रही हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से ये चीज़ें क्लियर हो जाएं। देखो कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। तो देखो वन डे में कितना वर्क है, वन अपॉन फोर वर्क, ठीक है बच्चों। तो हमने क्या करना है, इसको इक्वल बनाने के लिए क्या करेंगे, वन अपॉन फोर को फोर से ही मल्टीप्लाई करेंगे। अगर यहाँ पर हमने मल्टीप्लाई किया है तो यहाँ पर भी हम मल्टीप्लाई करेंगे सेम नंबर से। फोर से फोर कट गया और वन फोर ज़ा फोर, तो फोर डेज में कितना आ गया, वन वर्क आ गया, ठीक है। इसी तरह से ये हमारा इसका रेसिप्रोकल करते हैं तो फोर डेज आ जाता है, ठीक है। तो work done by six man and five women, five women will do in four days. अब ये कौन सी ऑप्शन में है, फोर डेज, सी ऑप्शन में है, तो नाइन्थ की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, सी होगी। अब बच्चों हम क्वेश्चन टेन करेंगे। क्वेश्चन टेन है, A can do a piece of work in fifteen days, B is fifty percent efficient than A, B can finish it in. तो बच्चों यहाँ पर हमने क्या है, बी का वर्क निकालना है, ठीक है। पहले ना इसको समझो। देखो बच्चों फिफ्टी परसेंट का क्या है, मतलब कि ए अगर कोई मतलब कि हंड्रेड टेबल्स बनाता है या चेयर्स बनाता है, जो भी ले लो, तो बी क्या करता है, ये इसका फिफ्टी हंड्रेड तो बनाएगा पर इसका क्या कहता है फिफ्टी परसेंट मतलब कि ज़्यादा बनाएगा। मतलब कि हंड्रेड में हम फिफ्टी को ऐड कर दो तो कितना हो गया, वन हंड्रेड फिफ्टी चेयर्स बनाएगा, ठीक है। अगर ए जो है हंड्रेड चेयर बनाता है तो बी क्या करता है, इसका फिफ्टी परसेंट मोर बनाता है, मतलब कि हंड्रेड बनाएगा और हंड्रेड में हम फिफ्टी ऐड कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, वन हंड्रेड फिफ्टी आता है, ठीक है। ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि फिफ्टी परसेंट का क्या मतलब हुआ, फिफ्टी परसेंट मोर। तो इसका मतलब क्या हुआ, जितना ए बनाता था वो तो बनाएगा ही, पर उससे फिफ्टी परसेंट। अब फिफ्टी क्या है, आधा है, ठीक है ना, हंड्रेड का आधा क्या होता है फिफ्टी, तो हमने इसको करके तो वन हंड्रेड फिफ्टी जो है बी काम करता है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को करते हैं हम लोग। देखो A can do a piece of work in fifteen days, तो यहाँ पर क्या है, आ, मतलब कि ए किसी काम को, मतलब time taken by A for a piece of work, time taken by A for B for a work कितने हो गए? फिफ्टीन डेज हो गया, ठीक है। तो बच्चों हम हमेशा वन डे का निकालते हैं, ये तो आपको पता ही है। तो यहाँ पर लिखेंगे वर्क डन, ये मैंने थोड़ा सा यहाँ पर लिख दिया है, work done by A in one day, तो कितना हो जाएगा? वन अपॉन फिफ्टीन हो जाएगा। अब हम बी का निकालेंगे, बी का work done by B in one day. अब इक्वेशन के अकॉर्डिंग क्या था, जो ए का वन अपॉन फिफ्टीन तो वो बनाता ही है, plus fifty percent of one upon fifteen, ठीक है ना। इस चीज़ को समझो आप, ठीक है। ये तो आपको क्लियर हो गया होगा, यहाँ पर दिया भी है, ये मैंने आपको क्लियर कर दिया है, पर इस इसको, इसको समझो, ये इक्वेशन हमारी इस तरह से बनेगी, ठीक है। ये तो मैंने आपको एग्जाम्पल लेके बता दिया किस तरह से। अब इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो कितना है, one upon fifteen plus fifty upon hundred, percentage का क्या लगता है, हंड्रेड लग जाता है, into one upon fifteen. Zero से ज़ीरो कट गया, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो हमारे पास इक्वेशन क्या बन गई, one upon fifteen plus one upon thirty बन गई, ठीक है ना। टेन थ्री ज़ा कितना होता है, थर्टी होता है। अब बच्चों इनका हम एलसीएम लेंगे तो हमारे पास कितना आया, थर्टी आया। अब फिफ्टीन को, थर्टी को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास टू आएगा, टू प्लस वन कितना आ जाएगा यहाँ पर, थ्री अपॉन थर्टी, तो कितना आ जाएगा, थ्री टेन ज़ा थर्टी, वन अपॉन टेन आ गया। मतलब कि बी वन डे में वन अपॉन टेन वर्क करता है, तो इसका हम रेसिप्रोकल कर देंगे तो वो उस काम को कितने दिन में करेगा, टेन डेज में करेगा, ठीक है। और ये कौन सी ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में है, तो टेंथ की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, ए होगी।